गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। केंद्र का अलर्ट, देश में कोरोना के अधिकांश केस ओमिक्रॉन के, तीसरी लहर में बढ़ सकते हैं मरीज। जी हां दोस्तों, कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर स्वास्थ्य मंत्रालय ने आज एक बड़ी बात कही। मंत्रालय ने गुरुवार को कहा कि ओमिक्रॉन वेरिएंट भारत में कोविड 19 का एक प्रमुख रूप है। मंत्रालय ने कहा कि ओमिक्रॉन की वजह से कोरोना संक्रमण के मामलों में उछाल आया है और देश में सामने आ रहे कोरोना के मामलों में ज्यादातर मामले ओमिक्रॉन के ही हैं। इसके साथ ही सरकार ने यह भी माना कि ओमिक्रॉन के साथ साथ अभी भी देश में Delta वेरिएंट के मामले बड़ी संख्या में है और उसके केसेज में तेजी से वृद्धि हो रही है। सरकार ने गुरुवार को कहा कि देश के कुछ भौगोलिक क्षेत्रों में कोविड के मामलों का पठार यानी कि चढ़ाव मिलने के संकेत है। हालांकि कुछ जिलों में भी कोविड 19 के मामले बढ़ रहे हैं। मंत्रालय ने कहा कि ओमिक्रॉन का एक उपसंस्करण जो कि ओमिक्रॉन बी ए पॉइंट टू है, भारत में अधिक देखने को मिल रहा है। स्वास्थ्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने कहा कि हमें कोविड के पठार के शुरुआती संकेत दिख रहे हैं, लेकिन यह कुछ क्षेत्र तक ही सीमित है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, यूपी इलेक्शन 2022 आपका घोषणा पत्र हुआ जारी, हर साल 10 लाख नौकरी, मुफ्त बिजली जैसे कई लुभावने वादे। जी हां दोस्तों, आम आदमी पार्टी ने आगामी यूपी विधानसभा चुनाव को लेकर अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। पार्टी ने इसे आम आदमी का गारंटी पत्र नाम दिया है। दोस्तों, अपने इस गारंटी पत्र में पार्टी ने एक महिला को एक हजार रुपए प्रति माह, 300 यूनिट मुफ्त बिजली, पुराने बिल माफ, बजट का 25 फीसदी शिक्षा पर खर्च, प्रति माह 5000 बेरोजगारी भत्ता, हर साल 10 लाख नौकरी, गन्ना व अनाज भुगतान 24 घंटे के अंदर, किसानों को मुफ्त बिजली और किसानों के पुराने कर्ज माफ जैसे वादे किए। दोस्तों, आम आदमी पार्टी के उत्तर प्रदेश के प्रभारी और राज्यसभा सदस्य संजय सिंह ने कहा कि आम आदमी पार्टी का घोषणा पत्र कोई जुमला दिखावा नहीं होता। आम आदमी पार्टी का घोषणा पत्र गारंटी पत्र होता है, जो वादे करते हैं वो धरती पर करके दिखाते हैं। यह हमारा यूपी की जनता के साथ एग्रीमेंट है। सरकार बनने के बाद 300 यूनिट बिजली फ्री कर दी जाएगी, सारे पुराने बिल माफ कर दिए जाएंगे और 24 घंटे बिजली दी जाएगी। सरकार बनने के बाद 10 लाख नौकरियां हर साल देंगे, बेरोजगारों को हर माह 5000 रुपए देंगे जब तक कि उनकी नौकरी नहीं लग जाती। माताओं बहनों को प्रति माह एक हजार रुपए दिया जाएगा। किसानों के जितने भी पुराने कर्ज बकाया हैं माफ होंगे। सरकार बनने के बाद पूरे बजट का 25 फीसदी शिक्षा के ऊपर हम खर्च करेंगे। इस तरह से दोस्तों आम आदमी पार्टी ने काफी लुभावना घोषणा पत्र जारी किया। वैसे इस बारे में आपके क्या ख्याल है कमेंट में जरूर बताएं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दिल्ली में ओड इवन वीकेंड कर्फ्यू हुआ खत्म, शादी समारोह में शामिल हो सकेंगे 200 लोग। जी हां दोस्तों, राजधानी दिल्ली में कोरोना मामलों में गिरावट के बाद अब आम जनता को बंदिशों से राहत मिली है।
कोरोना हालात पर दिल्ली डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की अहम बैठक शुक्रवार को हुई। इस बैठक में वीकेंड कर्फ्यू और बाजारों के ओड इवन सिस्टम खत्म करने पर फैसला लिया गया। हालाँकि अभी नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा। वहीं दोस्तों 50 प्रतिशत क्षमता के साथ सिनेमा हॉल खुलेंगे। शादी समारोह में भी 200 लोगों के शामिल होने पर छूट मिलेगी। दिल्ली के सरकारी ऑफिस 50 प्रतिशत क्षमता के साथ खुलेंगे। एजुकेशन इंस्टीट्यूट और स्कूल अभी बंद रहेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें, बुधवार को दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने भी स्कूलों को खोलने की बात कही थी। हालाँकि फैसला डीडीएमए की बैठक में होगा। मनीष सिसोदिया ने कहा था कि ऑनलाइन शिक्षा कभी भी ऑफलाइन शिक्षा की जगह नहीं ले सकती। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि सरकार ने स्कूलों को उस समय बंद कर दिया था जब यह बच्चों के लिए सुरक्षित नहीं था, लेकिन अब अत्यधिक सावधानी छात्रों को नुकसान पहुँचा रही है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पंजाब में कांग्रेस की फतेह रैली, राहुल गांधी का ऐलान, पंजाब में मुख्यमंत्री चेहरे के साथ लड़ेंगे चुनाव, सिद्धू या चन्नी पर खेलेंगे दाव। जी हां दोस्तों, कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने ऐलान किया है कि पंजाब में कांग्रेस सीएम चेहरे के साथ चुनाव लड़ेगी। जालंधर में पंजाब फतेह रैली में राहुल ने कहा कि इस बारे में पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं से पूछकर फैसला लिया जाएगा। कांग्रेस ने पिछला चुनाव भी कैप्टन अमरिंदर सिंह को सीएम चेहरा घोषित करके लड़ा था। हालाँकि इस बार सीएम चेहरे पर पंजाब कांग्रेस के प्रधान नवजोत सिंह सिद्धू और मौजूदा सीएम चरणजीत सिंह चन्नी दावा ठोक रहे हैं। राहुल ने कहा कि अगर पंजाब जानना चाहता है तो कांग्रेस पंजाब में सीएम चेहरे का ऐलान करेगी। इस बारे में वह पार्टी और कार्यकर्ताओं से बात करेंगे। राहुल ने कहा कि नवजोत सिंह सिद्धू और सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने मुझे कहा कि दोनों में से जो भी लीड करेगा दूसरा उसकी पूरी मदद करेंगे। इससे मुझे बहुत खुशी हुई। कांग्रेस की इस घोषणा को आम आदमी पार्टी की सीएम चेहरे के लिए जनता से की गई रायशुमारी से भी जोड़ा जा रहा है। आम आदमी पार्टी ने भी जनता से पूछकर भगवंत मान को सीएम चेहरा घोषित करने का दावा किया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, स्किन के ऊपर लगभग 21 घंटों तक ओमिक्रॉन रह सकता है जीवित। जी हां दोस्तों, कोरोना का ओमिक्रॉन वेरिएंट दुनिया में तेजी से फैल रहा है। इस मुद्दे पर अब जापान के Kyoto prefectural university of medicine की रिसर्च सामने आई है। रिसर्च के मुताबिक ओमिक्रॉन वेरिएंट स्किन के ऊपर लगभग 21 घंटों तक जीवित रह सकता है। वहीं प्लास्टिक सरफेस पर यह वेरिएंट एक सौ तिरानवे घंटों से ज्यादा एक्टिव रह सकता है। अपनी इन दोनों खूबियों के चलते यह वेरिएंट कोरोना के बाकी वेरिएंट की तुलना में ज्यादा संक्रामक बन जाता है। यही वजह है कि कोरोना के किसी और वेरिएंट की तुलना में यह वेरिएंट ज्यादा तेजी के साथ दुनिया में फैल रहा है। दोस्तों रिसर्च के अनुसार कोरोना वायरस का अधिक समय तक सतह पर जिंदा रहना उसके तेजी से फैलने में अहम भूमिका निभाता है। स्टडी करने वाले वैज्ञानिकों के मुताबिक कोरोना वायरस का ओरिजिनल स्ट्रेन प्लास्टिक की सतह पर छप्पन घंटे, अल्फा स्ट्रेन एक सौ इक्यानवे तीन घंटे, बीटा एक सौ छप्पन पॉइंट छह घंटे, गामा उनसठ पॉइंट तीन घंटे और Delta वेरिएंट 114 घंटे तक जीवित रहने में सक्षम था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आरआरबी एनटीपीसी परीक्षा bihar में बवाल के बाद 55 छात्र हिरासत में, 12 सरकारी कर्मचारी जख्मी, रेलवे संपत्ति को भी हुआ नुकसान। जी हां दोस्तों, आरआरबी एनटीपीसी परीक्षा के रिजल्ट में कथित विसंगतियों के विरोध में bihar में छात्रों ने प्रदर्शन किया। आक्रोशित छात्रों ने बुधवार को गया में एक ट्रेन में आग लगा दी। रेल मंत्रालय के आधिकारिक सूत्रों ने गुरुवार को बताया कि bihar के आरा, गया, नवादा और सीतामढ़ी में छात्रों के आंदोलन से रेलवे की संपत्ति को नुकसान पहुंचा है। केवल नवादा जिले में करीब तीन करोड़ रुपए की रेलवे संपत्ति को क्षति पहुंची है। बाकी जगहों को लेकर आकलन जारी है। दोस्तों, सूत्रों ने बताया कि bihar में छात्रों के आंदोलन के दौरान अलग-अलग जगहों से 55 छात्र हिरासत में लिए गए। कितने लोगों पर मामला दर्ज हुआ है, इसकी जानकारी अभी तक रेलवे को जिला प्रशासन ने नहीं दी है। नवादा से 32 छात्र हिरासत में लिए गए हैं, जबकि जहानाबाद से दो छात्र, सीतामढ़ी से तेरह और गया से आठ छात्र हिरासत में लिए गए हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, एयर इंडिया के लिए सरकार को मिली फाइनल पेमेंट, गुरुवार से टाटा की हो गई एयरलाइन। जी हां दोस्तों, टाटा समूह ने गुरुवार को सरकार से आधिकारिक तौर पर एयर इंडिया का अधिग्रहण कर लिया। टाटा सन्स के चेयरमैन एन शेखरन ने अधिग्रहण की प्रक्रिया पूरी होने पर खुशी जताते हुए कहा कि टाटा समूह में एयर इंडिया को वापस पाकर हम काफी रोमांचित हैं। हम इसे विश्व स्तरीय एयरलाइन बनाने को प्रतिबद्ध है। शेखरन ने आधिकारिक हैंडओवर से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात की। निवेश और लोक संपत्ति प्रबंधन विभाग के सचिव तुहिन कांता पांडे ने कहा कि एयर इंडिया का रणनीतिक विनिवेश लेन देन आज सफलतापूर्वक संपन्न हुआ, जिसमें एयर इंडिया के 100% शेयर प्रबंधन नियंत्रण के साथ मेसर्स टेलर्स प्राइवेट लिमिटेड को हस्तांतरित कर दिए गए। स्ट्रेटेजिक पार्टनर के नेतृत्व में एक नया बोर्ड एयर इंडिया का प्रभार लेगा। सरकार ने पिछले साल अक्टूबर में एयर इंडिया की बिक्री के लिए टाटा समूह के साथ अठारह हजार करोड़ रुपए में शेयर खरीद समझौता किया था। सौदे में एयर इंडिया एक्सप्रेस और उसकी इकाई AISTS की बिक्री भी शामिल है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आरआरबी एनटीपीसी कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने प्रयागराज में पुलिस कार्रवाई के पीड़ित छात्रों से की बात, मिलने का किया वादा। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले प्रयागराज में पुलिस द्वारा छात्रों के हॉस्टल में घुसकर मारपीट और तोड़फोड़ का मामला तूर पकड़ता दिख रहा है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने गुरुवार को पीड़ित छात्रों से वर्चुअल तरीके से बात की। कांग्रेस महासचिव ने छात्रों से जल्द मुलाकात का भरोसा भी दिया और योगी सरकार पर भी निशाना साधा। हाल ही में यूपी पुलिस का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें पुलिस प्रयागराज के हॉस्टल लॉन्ज में घुसकर दरवाजे तोड़ती हुई नजर आ रही है। इस मामले में अधिकारियों ने छह पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया है।
24 जनवरी को रेलवे की एनटीपीसी परीक्षा के नतीजों को लेकर पटना में छात्रों पर लाठीचार्ज हुआ था। उसी के विरोध में प्रयागराज के छात्र भी सड़कों पर उतरे थे। इसके बाद पुलिस का छात्रों से मारपीट का वीडियो वायरल हो गया। अब इस पर राजनीति भी शुरू हो गई है। प्रियंका गांधी से बातचीत के दौरान छात्रों ने अपनी आप बीती सुनाई। इसके बाद प्रियंका ने कहा कि वे उनके साथ खड़ी है और हर मंच से उनकी बात उठाएगी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, यूपी इलेक्शन, अखिलेश यादव के खिलाफ करहल सीट से कौन होगा बीएसपी का उम्मीदवार, मायावती ने कर दिया ऐलान। जी हां दोस्तों, यूपी विधानसभा चुनाव के लिए समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव के खिलाफ करहल सीट से बसपा का कैंडिडेट कौन होगा, इस पर से पर्दा उठ गया है। मायावती की बहुजन समाजवादी पार्टी ने तिरपन प्रत्याशियों की लिस्ट जारी की है, जिसमें कुलदीप नारायण को मैनपुरी की करहल विधानसभा सीट से चुनाव मैदान में उतारा गया है। अखिलेश यादव पहले ही ऐलान कर चुके हैं कि वह भी करहल सीट से ही चुनाव लड़ेंगे। दोस्तों यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरह ही अखिलेश यादव भी पहली बार विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जहां गोरखपुर सदर सीट से किस्मत आजमाएंगे, वहीं अखिलेश सपा के लिए सेफ माने जाने वाली करहल सीट से मैदान में हैं। अभी तक भाजपा ने करहल से प्रत्याशी के नाम की घोषणा नहीं की है। हालांकि भाजपा अखिलेश यादव को वो कवर देने के मूड में नहीं दिख रही है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, कोविशील्ड और कोवैक्सीन को लेकर बड़ा फैसला, बिक्री के लिए सरकार ने किया बड़ा ऐलान। जाने दोस्तों क्या है पूरी खबर, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दें, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही है या नहीं। साथ ही दोस्तों अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब, यूट्यूब चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर से दबा ले ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों जान लेते हैं क्या है खबर। दरअसल दोस्तों देश में कोरोना महामारी के खिलाफ जारी टीकाकरण अभियान को लेकर गुरुवार को केंद्र सरकार ने बड़ा फैसला लिया। डीसीजीआई ने बताया कि देश में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली कोवैक्सीन और कोविशील्ड वैक्सीन प्राइवेट क्लिनिक्स और अस्पताल खरीद सकेंगे। वैक्सीन की बिक्री मेडिकल स्टोर पर नहीं होगी। वैक्सीन की बिक्री को लेकर कुछ नियम भी तय किए गए हैं। वैक्सीन को लेकर इस फैसले से सरकार को थोड़ी राहत मिल सकती है। कुछ लोगों ने इस फैसले को कोविड के खिलाफ जारी अभियान के लिए महत्वपूर्ण बताया। निजी अस्पतालों और क्लिनिक्स तक वैक्सीन की पहुंच बढ़ने के बाद टीकाकरण अभियान से जुड़े सरकारी तंत्र और कर्मचारियों का बोझ जरूर घटेगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मार्केट में गिरावट है जारी। sensex पांच सौ इक्यासी पॉइंट्स गिरकर सत्तावन हजार दो सौ छिहत्तर पर बंद। सभी आईटी कंपनियों के शेयर्स रहे नीचे। जी हां दोस्तों, शेयर बाजार में आज फिर से गिरावट रही। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज यानी कि bse का sensex पांच सौ इक्यासी पॉइंट टूटकर सत्तावन हजार दो सौ छिहत्तर और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी एक सौ सड़सठ अंक टूटकर सत्रह हजार एक सौ दस पर बंद हुआ। सभी आईटी कंपनियों के शेयरों में आज गिरावट रही। दोस्तों आज मार्केट कैप दो सौ साठ पॉइंट बत्तीस लाख करोड़ रुपए रहा, जो कि मंगलवार को दो सौ बासठ लाख करोड़ रुपए था। sensex 541 अंक नीचे सत्तावन पर खुला, यही इसका ऊपरी स्तर था, जबकि नीचे छप्पन तक गया। इसके 30 शेयर्स में से 9 में बढ़त रही, जबकि 21 गिरावट में रहे। बढ़ने वाले प्रमुख स्टॉक में Axis bank, Maruti, Kotak bank, Sun Pharma, Indus bank और अल्ट्राटेक सीमेंट रहे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, Gold silver price today, सोना खरीदने का है अच्छा मौका, कम हो गई है कीमत। जी हां दोस्तों, फेडरल रिजर्व की कमेंट्री ने सराफा बाजार को हिलाकर रख दिया है, जिससे वैश्विक संकेतों को देखते हुए गुरुवार को सोने की कीमतों में गिरावट आई। पीली धातु का हाल निचले स्तर के करीब कारोबार कर रही है। एमसीएक्स पर सोना वायदा एक पॉइंट चौदह फीसदी यानी कि पांच सौ अट्ठावन रुपए की गिरावट के साथ अड़तालीस हजार दो सौ तिरानवे रुपए प्रति दस ग्राम पर पहुंच गया, जबकि चांदी वायदा एक पॉइंट उन्नीस फीसदी यानी कि सात सौ चौंसठ रुपए की गिरावट के साथ तिरसठ हजार तीन सौ सात रुपए प्रति किलोग्राम पर आ गई है। इसके अलावा दोस्तों बात की जाए वैश्विक बाजारों की, तो दोस्तों वैश्विक बाजार में सोना अठारह सौ सत्रह पॉइंट उनतीस डॉलर प्रति औंस, जबकि चांदी तेईस पॉइंट चालीस डॉलर प्रति औंस पर रही। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मद्रास हाईकोर्ट ने पूछा शैक्षणिक संस्थाओं में हिंदी को तीसरी भाषा बनाने में क्या दिक्कत है। जी हां दोस्तों, मद्रास उच्च न्यायालय की प्रथम पीठ ने शिक्षण संस्थानों में हिंदी को तीसरी भाषा बनाने में क्या कठिनाई है, यह सवाल करते हुए मंगलवार को कहा कि यदि कोई हिंदी नहीं सीखता है तो उत्तर भारत में नौकरी हासिल करना बहुत मुश्किल होगा। कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश एम एन भंडारी और न्यायमूर्ति पी डी ओदी केसवल्ली की पीठ ने यह बात उस समय कही जब केंद्र सरकार की नई शिक्षा नीति को पूरी तरह से लागू करने के अनुरोध करने वाली एक जनहित याचिका आज उनके सामने आई। कुंडलोर जिले के एक सरकारी संगठन आलम राम के सचिव अर्जुनन एल्ला राजा की याचिका ने संबंधित प्राधिकारियों को यह निर्देश देने का अनुरोध किया कि वे इस मुद्दे पर विभिन्न मामलों में उच्चतम न्यायालय के सुझावों को समायोजित करते हुए आवश्यक संशोधनों के साथ तमिलनाडु में एनपीई को लागू करें। ऐसे कुछ उदाहरणों का हवाला देते हुए जिसमें तमिलनाडु के योग्य व्यक्तियों ने हिंदी ज्ञान की कमी के कारण उत्तर भारत में नौकरियां पाने का अवसर खो दिया था। कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश ने कहा कि तमिलनाडु राज्य में नौकरी प्राप्त करने के लिए कोई कठिनाई नहीं है, क्योंकि उम्मीदवार स्थानीय भाषा से अच्छी तरह वाकिफ है, लेकिन राज्य के बाहर उन्हें कठिनाई का सामना करना पड़ेगा, इसलिए क्यों न हिंदी को तीसरी भाषा बना दिया जाए। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बजट 2022 कोरोना महामारी के चलते बजट तैयार करने से पहले नहीं हुआ वित्त मंत्रालय में हलवा सेरेमनी, कर्मचारियों के बीच बांटी गई मिठाई। जी हां दोस्तों, बजट डॉक्यूमेंट की छपाई से पहले वित्त मंत्रालय के भीतर होने वाली पारंपरिक हलवा सेरेमनी का आयोजन इस बार नहीं हुआ। कोरोना महामारी के चलते इस बार इस सेरेमनी का आयोजन नहीं किया गया। इस बार बजट बनाने की प्रक्रिया से जुड़े वित्त मंत्रालय के कर्मचारियों के बीच उनके कार्यस्थल पर लोक से गुजरने के कारण मिठाई प्रदान की गई ताकि कोरोना प्रोटोकॉल का पालन किया जा सके।
एक फरवरी 2022 को आम बजट पेश किया जा रहा है। दोस्तों, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण 1 फरवरी 2022 को इस बार भी पेपरलेस फॉर्मेट में बजट पेश करेगी। बजट की गोपनीयता बनाए रखने के लिए बजट बनाने में शामिल अधिकारियों को नॉर्थ ब्लॉक के भीतर लॉक इन में रहना होता है। बजट पेश किए जाने तक नॉर्थ ब्लॉक के अंदर स्थित बजट प्रेस में सभी अधिकारियों को रखा जाता है। केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा संसद में बजट पेश करने के बाद ही ये अधिकारी और कर्मचारी अपने प्रियजनों से मिलते हैं और अपने घर जाते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दुनिया के सबसे बुजुर्ग गोरिल्ला की हो गई मौत, कोरोना को दे दी थी मात, अब बन चुका था परदादा। जी हाँ दोस्तों, चाहे इंसान हो या जानवर, किसी की भी मौत पर दुख उतना ही होता है। जो लोग जानवरों से बेहद लगाव रखते हैं उन्हें उनकी भी मौत पर उतना ही दुख लगता है जितना इंसानों की मौत का। हाल ही में यह दुख एनिमल लवर्स को महसूस करना पड़ रहा है, क्योंकि दुनिया के सबसे बुजुर्ग नर गोरिल्ला और तीसरे सबसे बुजुर्ग गोरिल्ला की अमेरिका में मौत हो गई। वह इकसठ वर्ष का था। दोस्तों, बड़ी बात यह है कि गोरिल्ला ने जीवन काल में अपने परपोतों का मुंह भी देख लिया था और कोरोना को भी मात दे चुका था। डेली स्टार की रिपोर्ट के मुताबिक जॉर्जिया की जू अटलांटा में मातम पसरा है, क्योंकि इकसठ साल के आजी ने दुनिया को अलविदा कर दिया है। 25 जनवरी को आजी के केयरटेकर्स ने उसे मृत बताया। रिपोर्ट की माने तो गोरिल्ला की तबीयत पिछले गुरुवार से ही काफी खराब थी। जब उसने अपनी खुराक कम कर दी थी तब से ही उसका खास ध्यान दिया जा रहा था। पिछले 24 घंटे में तबीयत ज्यादा बिगड़ गई और उसका चेहरा फूल गया। वो इतना कमजोर हो गया था कि कुछ भी खा पी नहीं पा रहा था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, यूनाइटेड नेशंस में भारत ने कहा दुनिया पाकिस्तान को आतंक का स्पॉन्सर मानती है, लादेन भी यहीं मिला। जी हां दोस्तों, कश्मीरी आतंकवादियों को पालने वाले पाकिस्तान ने संयुक्त राष्ट्र में भारत के खिलाफ जहर उगला। संयुक्त राष्ट्र में पाकिस्तान के राजदूत मुनीर अकरम ने आरोप लगाया कि भारत ने साल उन्नीस सौ नवासी से लेकर अब तक छियानवे हजार कश्मीरियों की जान ले ली। उन्होंने bjp पर निशाना साधते हुए कहा कि भगवा पार्टी से जुड़े अतिवादी हिंदू समूह खुलेआम भारत में मुस्लिमों के नरसंहार की बात कर रहे हैं। ऐसे में भारत ने पाकिस्तान को करारा जवाब दिया। पाकिस्तान के मनगढ़ंत और झूठे आरोपों का जवाब देते हुए भारत के स्थायी मिशन के काउंसलर आर मधुसूदन ने कहा कि पाकिस्तान का इतिहास ही आतंकवादियों को पालने पोसने का रहा है। 2008 में मुंबई आतंकवादी हमले के आरोपियों को पाकिस्तान का समर्थन हासिल है। ओसामा बिन लादेन भी पाकिस्तान में ही मिला था। दोस्तों, मधुसूदन ने सुरक्षा परिषद को याद दिलाया कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री ओसामा बिन लादेन का न सिर्फ समर्थन करते हैं बल्कि उसी के रास्ते पर चलते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आरआरबी एनटीपीसी रिजल्ट, रेलवे के खिलाफ अब सड़कों पर उतरेंगे कम्युनिस्ट छात्र संगठन, किया आंदोलन का ऐलान। जी हां दोस्तों, रेलवे की आरआरबी एनटीपीसी रिजल्ट में कथित धांधली के खिलाफ 28 जनवरी को bihar बंद का ऐलान किया गया है। यह ऐलान वामपंथी छात्र संगठनों आइसा और इनोस ने किया है। इस बंद को सफल बनाने के लिए गुरुवार को दोनों संगठनों ने कई जिलों में मार्च भी निकाला। दोनों संगठनों ने गुरुवार को बयान जारी करके कहा कि अभ्यर्थियों की ओर से उठाए जा रहे सवालों पर किसी भी प्रकार का संदेह नहीं है। चरम बेरोजगारी की मार झेल रहे छात्र युवाओं का यह व्यापक आंदोलन ऐसे वक्त खड़ा हुआ जब यूपी में चुनाव है। इसी के दबाव में सरकार व रेलवे का यह प्रस्ताव आया है। इसके जरिए चुनाव तक इस मामले को टालने की साजिश रची जा रही है। विगत सात वर्षों से देश के युवा मोदी सरकार के छलावे को ही देखते आए हैं। यही वजह है कि उनका गुस्सा इस स्तर तक विस्फोटक हो चुका है। दोनों छात्र संगठनों ने पूछा कि स्नातक स्तरीय पैंतीस हजार दो सौ सतहत्तर पदों के लिए हुई परीक्षा के पीटी रिजल्ट को लेकर उठाए जा रहे सवालों को समझने में रेलवे प्रशासन को क्या दिक्कत है, जो वह जांच कमेटी का झुंझुना थमा रही है। कोई एक अभ्यर्थी एक से अधिक पदों पर सफल हो सकता है, लेकिन वह एक अभ्यर्थी ही है और इसलिए उसकी गिनती एक व्यक्ति के तौर पर ही होनी चाहिए, न कि अनेक। इस तरह सात लाख अभ्यर्थियों की जगह सही अर्थों में महज दो लाख छिहत्तर हजार अभ्यर्थियों की ही चयन किया जा रहा है और चार लाख चौबीस हजार अभ्यर्थी यानी कि दो तिहाई को रोजगार के मौके से भी बाहर कर दिया जा रहा है। इसलिए रेल मंत्रालय को सात लाख संशोधित रिजल्ट को फिर से प्रकाशित करना चाहिए। तो दोस्तों यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों अब बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारत के कौन से राज्य में सबसे ज्यादा लोकसभा सीटें हैं? जी हां दोस्तों, आप जानते हैं उस राज्य का नाम जो कि सबसे ज्यादा लोकसभा सीटों का प्रतिनिधित्व करता है। तो जल्दी से उस राज्य का नाम लिख दीजिए कमेंट बॉक्स में। अगर दोस्तों आपका जवाब पता एकदम सही और आप चले जाते हैं लकी विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।